आज से काफी समय पहले मैंने जो है आप लोग से YouTube के community टैब में question पूछ था कि अगर आप लोग कोई question है जो question आप लोग मुझसे पूछना चाहते तो आप लोग अपना question जो है योटीब के community post के question बॉक्स में छोड़ सकते तो आप लोग मेंसे काफी सारों लोगों ने अपना question उस question box में छोड़ा तो मैं आज उसी question का question answer वीडियो में बना रहा हूँ और उस question का जो है मैं आप एंसर देने वालो आप लोग को सभी लोग को यह वीडियो जरूर पसंद आएगा किसी बिस सवाल का चवाप देने से पहले मैं आप लोग को बदा देना चाहता हूँ कि मु बहुत सारे अलग-अलग variety के questions थे तो सभी जैसे मैंने बाता है कि सभी questions का answer दे पाना एक वीडियो में बहुत ज़्यादा मुश्किल है तो अगर आगर आप लोग का question जो छूट जाए मुझसे तो यार बुरा मत लगा लेना अगले की वीडियो में उसका जवाब ज़रूर पूर दूंगा मैं तो यार बीना वागर इस पहले question की तरफ बढ़ते है जो यार बहुत जादा common question है कि मेरा नाम क्या है मेरी उमर क्या है और मैं कहां रहता हूँ तो यह सवाल पूचा है और बहुत से लोगों ने भी जह हो यही सवाल पूचा है तो यार सभी लोग का पूचा है तो यार अब बढ़ते हैं हमारे दूसरे सवाल की तरफ जो पूचा है यार नरेहा देवराने तो उनका सवाल है कि बाई ड्रेगन बॉल सूपर ब्रोली मुवी जो वो इंडिया में आने वाली है कि नहीं तो इसका जवाब है नाइन परसंट यह मूवी इंडिय आनाउंस करते जाते हैं अब अल्रेडी जो हो 27 फेबरोरी का अनाउंसमेंट हो चुक है जहां पर इस दिन पर फिलिफीन्स में यह मूवी रिलीज होने वाली है अब इसके बाद भी अगर वो लोग मूवी रिलीज करेंगे तो मार्च में हो जागा एप्रिल चला जागा इ तो निगिल पंडा का सवाल यह है कि कोई और अनीमे जैसे भाई माई हीरो एकेडेमिया ब्लैक क्लोवर एसो ए बैड एकसेटरा दे डू नोट हैव मेनी एपिसोड्स तो तो आप मेरे को सबसे पहली बात यहां पर सवाल समझ में नहीं आया है मैं ऐसे एजियूम कर रहा हो होगी मेरे व्यूस पूछ रहो इन अनीमे इसके उपर तो यह सबसे पहली बात है माई हीरो एकडेमिया का अनीमे बहुती ज़्यादा कमाल का है अभी तक आप लोग वैसा ऐसा कोई लोग है जो भाई जिन्हों ने जो हो माई हीरो एकडेमिया नहीं देखा है तो आप ब्लैक क्लोवर का मंगा बहुती ज़्यादा सही है मैंने उसका हर एक चैप्टर पढ़ा हुआ है तो अगर आप लोग को यह बहुती ज़्याद एक अच्छी श्टोरी चीह तो आप लोगों जरूर जाके जो वह ब्लैक क्लोवर का मंगा पढ़ना चीह एनीमे बिलकुल मत बिलकुल भी नहीं है इसी के साथ बढ़ता है अगले कोश्टन की तरफ जो पुछ है रिज्वान अंसारी ने तो उनका सवाल है कि भाई 414 डिसेंबर को जो हो यह मूवी रिलीज हो रही है तो क्या यह मूवी हम लोग को देखने मिलेगा या फिर हम लोग को यह इंगलिस स नहीं वहता है और हम लोगभ झाया इसे देखना पड़ता है तो जैसको लिए कम से कम जो हम लोग को 6 महिने रुखने पढ़ेंगे कि अगर जो पहले मुवी का ब्रोली और इस मुवी का ब्रोली वो लोग दोनों फाइट करेंगे तो उन में से कौन जीतेगा तो यार ये बहुत ही ज़ादा आसानी इस मुवी का ब्रोली जो वो आसानी से जीत जाएगा इसको भाई मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी एक ऐसे चोटा सा पंच मारेगा और पिछले मुवी का ब्रोली जो आराम से हार जाएगा इसी के साथ भढ़ते है हमारे अगले सवालм की तरफ जो पुछ रिंकिया के टेकनीकिल पापाने जो ढ़सेन बड़ने से पहले रियर क्या नाम है बहुत ज़दा मुझे यह नाम पसंद आया तो यह रिंग्या के टेक्निकल पापा का सवाल है कि मैं कौन से कॉलेज में पढ़ता हूँ और मैं कौन सी पढ़ाई कर रहा हूँ तो यह सबसे पहले तो यह मैं एक साथ दो-दो कोर्स कर रहा हूँ मेरे अंग भाई मस्ती की कमी नहीं है इसी के साथ यार बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल के तरफ जो पुछा јराल अल्तिमें ठाका इने तो अल्टिमें ठाका इने जो वो दो से तीन सवाल पूछा है सबसा नहीं है कि मैंने ड्रफइन अगले कोमेडि के जो करना आता हो अब मेरे को comedy और roasting क्या फिर कोई भी technical हो या फिर वो कोई हो news reporting तो ऐसी चारे चीज़ा मेरे को करनी नहीं आती इसके लिए भाई मैंने कभी सोचा भी नहीं कि ऐसा channel खोल दू anime के बारे मुझे काफी ज़ादा पता था काफी सारे anime में देख रहा था तो इसके लिए मैंने सोचा कि anime के उपर ही क्यों ना बना जाए तो इसके लिए मैंने starting की Dragon Ball के साथ और अब मैं सोच रहो कि काफी सारे anime इसके उपर भी video बनाऊ जहां तक बात आते है और दूसरे सवाल की कि भाई मैंने अपने चैनल का नाम Saiyan World क्यों रखा है तो यह सबसे पहले बता देना चाहता हूँ कि सबसे पहले जब मैंने यह चैनल स्टार्ट किया था तब मेरा चैनल का नाम था Dragon Ball in Hindi और यार यह नाम मैंने क्यों रखा था ऐसा कोई reason थो नहीं था कि मैंने यह नाम क्यों रखा और जहातक बात आते है अगले सवाल की मैंने YouTube से कितिना कमाया है तो इस सवाल का जवाब मैं नहीं देना चाहता हूँ क्योंकि यह इस सवाल का जवाब दोंगा तो यह मेरी insult हो जागी एक साल से जो वो मेरे चैनल पे monetization चालू हो चुक है और अब तक जो वो मेरे को first payment में निकालने का option नहीं मिला है तो इसके लिए इस सवाल का जवाब मैं नहीं देना चाहूँगा अब बर देर अगले सवाल की तरफ जो पूचा है यार future trunks ने तो यार future trunks सब सब पहला है तो मैं सवाल पूचना चाहता हूँ कि future में सब कैसा है मतलब यार कोई फिर से problem हो यह फिर से बाइ किसी नए villain अटेक कर दिया शाद इसके लिए वो time machine लेके फिर से past में आ गया तो यार future trunks का सवाल यह है कि नारुटो या ड्रैगन बॉल इन में से best anime कौन सा है तो यार देखो सबसे पहली बात तो मैंने यह दोनों सीरीज पूरी तरीके से देखा हूँ है पूरा नारुटो नारुटो शिपूदिन और साधी साथ बरुटो और वही ड्रैगन बॉल की बात करो और मैं को लगता है कि ड्रैगन बॉल जी जो वह नारुटो शिपूदिन से काफी जाधा अच्छा है और वही अगर बात करें बरुटो और ड्रैगन बॉल सुपर की तो यार बरुटो में को काफी जाधा जातक बात आते हैं इंडोन के फाइट के वीच तो यार इसके लिए अपना आपीनियन थो यह वो नहीं देना चाहूंगा क्योंकि अब लोग ने गोजीटा सुपर सेंभी तक हैं अभी तक यार हम लोग ने जो उसको मुवी में नहीं देखाeker जो हम लोग बात कर रहाज मैं परशनलिंध आपक सब्सकों के मांगा के उपर वीडियो बनाऊंगे एंड प्लीज शाउट आट मैंने तो सबसे पहले तो सौमेर अंजन मिश्टर शाउट आट तो यू जहां तक बात आते हैं अटाइक उन टाइटन के मांगा के मांगा मैंने पूरी तरीके सा पड़ा हुए फुल मैंने अभी अभी तक जो 110 चैप्टर बने हुए जब तक मैं यह वीडियो बना रहा हुए तो यह जो हो मैंने सारे के सारे चैप्टर पड़े हुए और मैं काफी ज़्याद मुझे यह पसंद आया जा तक बात आती है इसको इसके उपर वीडियो बनाने की तो यह वीडियो शाइद मांगा के बहुत ज़्यादा है जो लोग यह मांगा परते वह बहुत ही ज़्यादा कम है तो इसके उपर यह मांगा के पर शायद मैं वीडियो ना बनाऊ लेकिन जब यह इसका जो है वह सीजन 4 या फिर सीजन 3 पार 2 जो भी आप लोगको बोल ले है वह जब एप्रील में आगया देखे तो मैं उसको आई बटन में देने की कोशिश करूँगा अगर मुझे याद रहा तो तो अब लोग जाके वह ज़रूर देख लेना जापर मैंने बाता है कि बाई ड्रागन बॉल सुपर ब्रूली की मूवी के आगे स्टोरी जो है वो सबसे पहले मांगा में स्टार् द्रागन बॉल जी तो मेरा फेवरेट एंडिमे वितागन बॉल जी होगा एससीनेशन क्लास्रूम वह बहुत ही ज़दा कमाल का अनिमे मुझे वह इनिमे बहुत ही ज़दा पसंद आया श्पेशली जह उसका एंडिंग वह बहुत ही ज़दा इमोचनल है तो आप लोग रे पनाने चाहिए कि नहीं और यब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना तो मिलते अगले ड्रैगन बॉल वीडियो में